हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार पुनः हमारे YouTube channel best notes tutorial में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो ये है डे 28। तो Uttarakhand previous year question paper से मैंने 20 MCQs कलेक्ट किए हैं आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला एमसीक्यू है, अ आ के बाद ए ए हो तो दोनों मिलकर ए बनाते हैं, इस परिवर्तन को कहते हैं गुण संधि, वर्ण संधि, अयादि संधि, अयण संधि। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, गुण संधि। नेक्स्ट है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो अधपतन आपका इसमें सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, ईश्वर तुम्हें सफलता दे किस प्रकार का वाक्य है? प्रश्नवाचक, विभुवाचक, निषेधवाचक और इच्छावाचक। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, इच्छावाचक वाक्य है, ईश्वर तुम्हें सफलता दे। नेक्स्ट है, कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति का वर्णन किस अलंकार का लक्षण है? विभावना, विरोधाभास, परिकर, अन्योक्ति। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, विभावना। और दोस्तों, यदि आप UKPSC और UKSSSC exam की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि BN tutorial नाम से हमारा ऐप है। और यदि आप टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े तो टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो नेक्स्ट है, अरविंद का पर्यायवाची शब्द है। तो अरविंद का पर्यायवाची शब्द है कमल, option number C is right answer. Next है, सत प्लस भावना बराबर सद्भावना में कौन सी संधि है? स्वर संधि, दीर्घ संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो व्यंजन संधि आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, कोयलों की दलाली में हाथ काले लोकोक्ति का अर्थ है। तो बुरे का साथ करने से कलंक लगता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है दोस्तों, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 11 जून, 14 सितंबर, 14 अक्टूबर और 14 नवंबर। तो आपका सही आंसर है 14 सितंबर। पृथ्वी मूर्धन्य ध्वनियाँ हैं क ख ग घ च छ ज झ ट ठ ड ढ त थ द ध। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ट ठ ड ढ, ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? संघ की राजभाषा, उच्चतम न्यायालय की भाषा, पत्राचार की भाषा और हिंदी के विकास के लिए निर्देश। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हिंदी भाषा के लिए या हिंदी के लिए विकास के निर्देश। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। रोटी बच्चे को पकाकर खिलाओ या बच्चे को रोटी पकाकर खिलाओ, बच्चे को पकाकर रोटी खिलाओ या पकाकर रोटी बच्चे को खिलाओ। तो आपका इसमें जो सही सीक्वेंस है वो है बी, बच्चे को रोटी पकाकर खिलाओ।
नेक्स्ट है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास का अर्थ है भगवान की भक्ति प्रत्येक व्यक्ति नहीं कर सकता, मार्ग से भटक जाना, मुख्य कार्य को त्याग कर अन्य कार्य में लग जाना, भक्ति करते हुए व्यापार करना। तो ये जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मुख्य कार्य को त्याग कर अन्य कार्यों में लग जाना। नेक्स्ट है, वे रहीम नर धन्य हैं पर उपकारी अंग बांटन वांटे को लगे जो मेहंदी को रंग रहीम। उपरोक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? यमक, श्लेष, परिसंख्या, उदाहरण। तो उदाहरण आपका सही आंसर है। प्रमुख मात्रिक छंद है अहीर चौपाई बरवे, भुजंगरा इंद्रवजा दोहक, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अहीर चौपाई बरवे आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, नीचे दी गई काव्य पंक्तियों के रचयिता हैं। तो राम तुम मानव हो ईश्वर नहीं हो क्या, विश्व में रमे हुए सब कहीं नहीं हो क्या। मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिओध। तो मैथिली शरण गुप्त के ये काव्य पंक्तियाँ हैं। नेक्स्ट है, तन मन धन से तुम्हारी रक्षा करना चाहता हूँ, वाक्य में विराम चिन्ह लगेंगे। कौन सा? Option number A, option number B, option number C, option number D. तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, कॉमा और। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से महादेवी वर्मा द्वारा लिखित रेखा चित्र कौन सा है? रेखाएं और चित्र, रेखाएं बोल उठी, अतीत के चलचित्र, रेखा चित्र। तो सही आंसर है आपको ऑप्शन नंबर सी, अतीत के चलचित्र। नेक्स्ट है, आंतरिक तथा बाह्य स्रोतों से यह ज्ञात हुआ कि संवत 1535 की वैशाख शुक्ल पंचमी को सेही नामक ग्राम में एक बालक का जन्म हुआ। वह बालक था सूरदास, कबीरदास, तुलसीदास, केशव। सूरदास आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, जिस बीमारी का ठीक होना संभव न हो, वाक्य के लिए सही शब्द चुनिए। विकट, असाध्य, भयानक, घातक। सही आंसर है असाध्य, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, लुप्त स्वर कहते हैं जिनका उच्चारण नासिक से किया जाता है, जिनका उच्चारण गाकर किया जाता है, जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर भी अधिक समय लगता है और जिनका उच्चारण किया जाना संभव नहीं है। तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है। Option number C is right answer. तो दोस्तों ये previous year exam question paper से 20 MCQs मैंने लिए थे। I hope कि आपको पसंद आए होंगे। तो हम मिलते हैं कल इसी समय दूसरी एमसीक्यू सीरीज़ में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.